नमस्कार, माई शब्ड डॉक्टर एस्वी वर्मा, होमेपैथिक फिजीसियन और कंसल्टेंट एड तबी क्लीनिक कानपूर आईए बात करते हैं, एक हमारे पेशेंट है योगयोस कुमार जी जिनकी उमर 19 साल है उनको पिछले तीन सालों से लेटिन के राष्टे से एक फुंसी बन गई थी बगल में, वहां से उनको पस आने की समस्या थी जिसमें खुजली जलन भी होती थी, असैनी दर्द भी होता था, उनका सुबह सुबह पेट भी ठीक से साफ नहीं होता था उन्होंने कई जगें इलाज कराया लेकिन उनको कोई विदिवस समाधान नहीं मिला ऑनलाइन प्रचार के माद्य हमसे वो तीन मेहने पहले हमसे जुड़े, उनका तीन मेहने तक हमने इलाज किया है आज की डेट में उननब्बे परशेंट तक अपने आपको स्वस्त महसूस कर रहे हैं, आईए जानते हैं मरीज का फीड़बाग हेलो, हेलो, गुड मॉनिंग सर, योगेश कुमार जी से बात हो रही है, हाँ सर, मैं वीक लिंग होमेपैसिक कान पर सबात कर रहा हूं सर, यह फीड़बेक कॉल है, कॉल ही सर रो रिकॉड की जा रही है, हाँ सर, आप बता पाएंगे दवा लेने से पहले, आपको क्या प्र अधि बंBO हुगए है सर, चाचा तो अभी आपको पूरी तरिक्षे से आराम हो विया है, हां सर बस मसा है, बाकी 90% तक आराम हो विया है, हाँ सर दवा लेने में कोई प्रब्लम तो नहीं हो उर्यदी सर, आप, नहीं सर, कोई साइड एफेट नहीं हुआ सर, अगर सर कोई और प्रॉब्लम होती है तो फिर आप हमसे बाग कर सकते हैं ठीक सर्थ थैंक्को सर्थ यदि आपको पेट से जुड़ी हुई किसी भी तरीके की तकलीफ है जैसे आपका सुबा सुबा पेट ठीक से साफ नहीं होता है खाना खाने के बाद पेट फोलता है ACDT की सिकायत रहती है गैस बनती है या आपको लेटीन के रास्ते से बलड़ाने की समस्या हो है या आपको लेटीन के रास्ते में कट पड़ गए है आपने किसी भी तरीके का पाल्स से जुड़ा हुआ आप रेशन कराया है लेकिन अभी भी आप पूरी तरीके से स्वस्त नहीं मैसूस कर रहे हैं तो नीचे दियोवे नमबरों पर आप हमारे टीम से संपर्क कर सकते हैं